नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies। दोस्तों, आज मैं आपको सफेद आक की जड़ का एक उपाय बताने जा रहा हूं, जिस उपाय को करने से धन लाभ होता है और व्यक्ति की किस्मत चमक जाती है। हिंदू धर्म में आक के फूल का विशेष महत्व होता है, क्योंकि इस पौधे के फूल का पूजा पाठ में बहुत ज्यादा प्रयोग होता है। कई तरह के तंत्र में भी इसका उपाय किया जाता है और इससे जो रुई निकलती है उससे तंत्र शास्त्र में बहुत अच्छे अच्छे प्रयोग किए जाते हैं। एक बार मैंने प्रैक्टिकली आपको उस रुई का कैसे प्रयोग किया जाता है वो भी आप लोगों को करके दिखाया था, बताया था। वो वीडियो मेरे चैनल पर अभी भी अवेलेबल है। सफेद आक का पौधा भगवान गणेश जी का स्वरूप माना जाता है और ऐसी मान्यता है कि अगर किसी पुराने सफेद आक के पौधे की जड़ को मिट्टी से खोद करके निकाला जाए तो उसके जड़ में भगवान गणेश की आकृति स्वयं ही बनी होती है। वो प्रतिमा अगर किसी तरीके से जातक को प्राप्त हो जाती है, व्यक्ति को प्राप्त हो जाती है, तो वो अपने आप में बहुत दुर्लभ और बहुत सिद्ध, स्वयं सिद्ध मानी जाती है। और आक का पौधा तो दुनिया जानती है कि भगवान शिव की पूजा में उसका फल, फूल, पत्र सब कुछ इस्तेमाल होता है। आक के गणेश जी की प्रतिमा की पूजा करके और उनकी स्थापना करने से सभी तरह के दुखों का निवारण होता है। और ऐसी मान्यता है कि जिस घर में आक की जड़ को स्थापित किया जाता है और नियमित रूप से इनकी पूजा होती है, वहीं पर सुख, समृद्धि और मां लक्ष्मी का निवास हो जाता है। आक की जड़ का इस्तेमाल भी कई तरह के साधक मंत्र सिद्धि के लिए करते हैं। जादू टोने में आक के फूल का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि आक के पौधे को अगर घर के किसी हिस्से में लगा दिया जाए तो उस जगह पे अगर कोई नकारात्मक ऊर्जा होगी तो वो उसका फिर असर नहीं रह जाता। किसी भी तंत्र मंत्र का नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव फिर घर पे नहीं रह जाता। इसीलिए अक्सर लोग घर के प्रवेश द्वार के आसपास आक का पौधा लगाते हैं या उसकी जड़ ला करके कपड़े में बांध करके दरवाजे के आसपास टांग देते हैं बाहर की तरफ, तो कोई भी ऊपरी बाधा, कोई भी तंत्र मंत्र का प्रभाव, कोई भी नजर, जादू टोना फिर निष्प्रभावी हो जाता है। जड़ी बूटी को लाते समय, आक की जड़ को घर पे लाते समय पीछे पलट करके नहीं देखना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ब्रह्म मुहूर्त में किसी भी जड़ी बूटी या औषधि को प्राप्त करने के लिए सबसे उपयुक्त समय होता है। साथ ही अगर जड़ी बूटी को रवि पुष्य योग में, गुरु पुष्य योग में या शनि पुष्य योग में प्राप्त किया जाए तो यह विशेष हितकारी हो जाता है। सफेद आक का पौधा आसानी से कहीं भी मिल सकता है। वैसे अधिकतर यह खुश्क और ऊंची भूमि पर देखने को मिलता है। सफेद आक का पौधा करीब पांच फुट चौड़ा और सात फुट ऊंचा हो सकता है। इसके पत्ते बरगद के पत्ते के समान मोटे होते हैं। सामान्य आक के पत्ते हरे रंग के होते हैं, लेकिन सफेद आक के पत्ते सफेद रंग के ही होते हैं। तंत्र शास्त्र में सफेद फूल वाले मदार का ही अधिकतर प्रयोग किया जाता है। इसके फल आम के जैसे दिखाई देते हैं और जिस पर सफेद रुई होती है और इनकी शाखाओं से दूध निकलता है और उसी सफेद रुई का प्रयोग तंत्र शास्त्र में दीपक जलाने में बत्ती का प्रयोग करते हैं। बाती उसी से बनाई जाती है और तंत्र के लिए उसका बहुत अच्छा प्रयोग होता है।
श्वेत आक के पौधे को गणपति जी का स्वरूप माना गया। ऐसा विश्वास किया जाता है कि अगर किसी पुराने श्वेत आक के पौधे से की जड़ों को खोदा जाए तो उसकी जड़ में अगर गणेश जी की प्रतिमा प्राप्त होती है तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार श्वेतार्क गणपति आंकड़े के पौधे की जड़ में प्रकट होते हैं। आंकड़े की आग का पौधा भी कहा जाता है। इस पौधे के फूलों को शिवलिंग पर भी अर्पित किया जाता है। आंकड़े के पौधे की एक दुर्लभ प्रजाति होती है सफेद आंकड़ा। इसी सफेद आंकड़े की जड़ में श्वेतार्क गणपति की प्रकृति, प्रतिकृति जो है वो निर्मित होती है और कई लोग इसको स्वर्ण में मंडित करा करके गले में भी धारण करते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा कि उन्होंने श्वेतार्क गणपति गले में धारण कर रखा था। ऐसे में फिर आपको बहुत ज्यादा साफ सफाई का ध्यान रखना होता है, बहुत ब्रह्मचर्य के नियम पालन करने होते हैं, अन्यथा आपके साथ अनर्थ भी हो सकता है अगर आप उनको शरीर पर धारण कर रहे हैं। किसी भी पौधे की जड़ में गणपति की प्रतिकृति बनने में कई वर्षों का समय लगता है। कहते हैं इस प्रतिमा की पूजा करने से सारे दुखों का निवारण हो जाता है। जिस घर में यह प्रतिमा स्थापित की जाए उस घर में रिद्धि सिद्धि और अन्नपूर्णा का भंडार सदैव भरा रहता है। साथ ही लक्ष्मी जी का निवास रहता है। पुराने समय में साधक मंत्र सिद्धि करके इस प्रतिमा को अपने पैसों वाली झोली में रखा करते थे और रखने के बाद जितना मुट्ठी में आ जाए उस झोली में हाथ डालते थे, जितना मुट्ठी में आ जाए उतना पैसा निकाल लेते थे। और ऐसा विश्वास किया जाता था कि उस झोली में जितना धन निकलता जाएगा उतना धन दोबारा जो है उसमें वापस आ जाएगा। आप जितना निकालेंगे वो खाली नहीं होगा, वो अपने आप भरता रहेगा। यह गणेश जी का प्राकृतिक और चमत्कारिक स्वरूप होता है। मान्यता है कि यदि इस जड़ को यानी श्वेतार्क गणपति को अपने घर में स्थापित करके दिन प्रतिदिन उनकी पूजा अर्चना की जाए तो यह प्रतिमा सिद्ध हो जाती है और इसमें गणपति का निवास हो जाता है। जिस परिवार में आंकड़े के गणपति की रोज पूजा आराधना होती है वहां दरिद्रता, रोग और परेशानियों का वास होता ही नहीं। इस तरह की गणेश प्रतिमा की पूजा करने से सुख और सफलता के साथ साथ भरपूर धन और वैभव भी प्राप्त होता है। श्वेतार्क गणपति की पूजा करने से सभी प्रकार की दैविक बाधाओं से रक्षा होती है और गणपति की इस मूर्ति की पूजा से भूत, प्रेत, नजर दोष, जादू टोना, तंत्र मंत्र आदि का भय फिर जातक को नहीं रह जाता। तो किस विधि से आपको इनकी पूजा करनी है वो भी समझ लीजिए। श्वेतार्क की जड़ को घर ला करके उसे साफ करके शुद्ध जल में गंगा जल मिला करके स्नान कराएं और फिर लाल कपड़े पर स्थापित करके उनकी प्रतिदिन आप पूजा आराधना करें। गणपति की पूजा में लाल चंदन, अक्षत, पुष्प, सिंदूर, दूर्वा, सुपारी, जनेऊ का विशेष रूप से प्रयोग किया जाता है। इसके बाद धूप दीप से गणेश जी की आप आरती करें। इसके बाद गणेश जी का मंत्र ओम गं गणपतये नमः का एक माला जाप करना चाहिए।
इस मंत्र को आप स्फटिक की माला या रुद्राक्ष की माला पर भी जाप कर सकते हैं और अगर किसी व्यक्ति के पास लाल मूंगे की माला उपलब्ध है तो उस पर भी जाप करके लाभ लिया जा सकता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. Namo Narayan.